मिजे कॉलिज में अंबिया की पढ़ाई कर रखे चात्रों की कक्षा में कम अपस्तिती होने पर प्रबंदन ने परिक्षा देने से रोका तो एनस्युआई और चात्रों ने कॉलिज में किया जम करंगामा दो थानों से बुलानी पड़े पुलिस पशहिअ जवननुआटीन खए गए मたच दो laug को ने को पर सथा होकी कि पार बन कम ड़ ख़र खरू जाएक अमनों तो कि कए ता यह всю आप लगोंने बताया है कि पैसे लेकर भी आपकी नीए धाहा है के हमें underground information हमें पता रहे हैं कि बूर सारे वच्चोंगे पैसे भी ही लिए गए है और उनके exam फाउं खौले गए है बस दिक्कत एती कि हम लेख़ोगे शायद हम पैसे दिने मेफसे ने मिल दोगे लए हमारे exam फाउनी बहुत है प्रबंदन को पुलिस को बनाना पड़ा दरसल प्रेस्टीज कॉलेज से प्रेस्टीज का कोई भी जवाबदार व्यक्ती बात करने को तयार नहीं है और बात लिखित में देने को तयार नहीं है कि हमने इस तरह की हरकते करी है यहां पर हर जो बच्चे यहां पर बैठे हुए है इनकी शौट अटेंडेंस है हम मानते हैं लेकिन जो बच्चे अंदर बैठे हुए है उनकी भी शौट अटेंडेंस है और उनसे पैसे ले करके और जैक लगा लगा करके जहां पर जिनकी अप्रोच है उन बच्चों को अंदर एक्जाम देने के लिए बिठा रखा है ये कहां तक सही है हम नहीं बोलते हैं कि इन बच्चों को एक्जाम देने दिया जाए क्या ये बच्चे डिजर्व नहीं करते ही कि एक्जाम दे इसी बात को लेकर के हमें और RK SHARMA जो यहा出去 डाइरेक्टर है वो आगर कर बात करने के तैयर निए वो अपनी जित पर अड़े हुए हैं कि हम एक्जाम नहीं रेने देंगे इसी बात को लेकर करके आज यहां पर प्रदर्शन हो रहा है अमित बटेल एने सुए जलाद दर्शन्दॉर का मंकित की गई थी लिहाजा उन्हें नोटिस देकर शेता भी दिया गया था लेकिन छात्र संगटन एनस युवाई इन छात्रों को एक्जाम दिलवाने और आमदा था छात्र संगटन का आरोब था कि और भी कई ऐसे छात्र गए जुनोंने पैसे देकर प्रबंदन से साथ गाट कर परिक्षा में हिस्सा लिया गए लेकिन प्रबंदन इस आरोब को नकारता रगा छात्रों ने भी छात्र संगटन के साथ जम करहंगाम हुआ छात्र लगातार एक्जाम दिया जाने की बात कहते रखे लेकिन प्रबंदन के सामने एक ना चली छात्रों की दलील थी कि कुछ छात्र कई गंबीर करने से जिंकिया वो अच्जाम दे रहे है नहीं आ सके इसलिए वह लासें में हस्सा नहीं ले सके छात्र संगतर के पदरीकारी का ओरुपता की प्रवंदन के पैसों को लेकर चात्रों को परिशां कर रहा गए प्रवंदन के माताबिक लगाता liedान में शेतावरी दी गई थी कि वह क्लासें लो पर CET internet उनके परिजनों को भी जानकारी दी गई थी जो लोग हंगामा कर रहे वह कॉलेज के छात नहीं हैं। छात्र संगटन के लोग गैर कारूनी तरीके से दवाब बना रखे हैं। उनके पेरेंट्स को बताया गया। फिर भी उन्होंने जो है अपनी आद्तों को नहीं सिपा रहा है। प्रेस्टीज इंस्ट्यूट एक एक चात्र के सरवांगेंड विकास और चात्र के एकडिमिक एक्सिलेंस के लिए परतिबाद है। हम कोई भी ऐसा कार्य चात्र को नहीं करने देंगे जिससे ये दोनों चीजों पर कोई कुटार हगा दोता। तो उन बच्चों को बाहर के आ गया उन्होंने अंडर्टेकिंग दी थी कि हम अगली बार पूरा